नमस्कार बच्चों, भारतीय विद्यालय मुलद्धा ई लर्निंग में आप सभी का स्वागत है। आज हम पढ़ेंगे श्रीमान सुभाष कुमार नौहर द्वारा रचित एक सुंदर कविता। कविता का नाम है जब जीवन चलता है। इस कविता के माध्यम से कवि यह बताना चाहते हैं कि हम निरंतर परिश्रम करते रहना चाहिए, चलते रहना जीवन का दूसरा नाम है। तो चलिए कविता शुरू करते हैं। जीवन पथ पर राह बनाए जब जीवन चलता है, चलते रहना ही जीवन यह नित दिन कहता है। कम होगी मंजिल की दूरी, होगा पथ आसान, चल देना है लक्ष्य साध कर मन में कोई काम। हे अंधियारा रास्ते पर मन का दीप तो जलता है। सबसे पहले हम कठिन शब्दों के अर्थ जानेंगे, बाद में हम इन पंक्तियों की व्याख्या करेंगे। तो पद शब्द का अर्थ है रास्ता, पाथ। निध का मतलब है रोजाना, डेली। लक्ष्य का मतलब है उद्देश्य, ये। अंधियारा शब्द का अर्थ होता है अंधेरा, डार्कनेस। और दीप शब्द का अर्थ है दीपक यानी लैंप। जीवन पथ पर राह बनाए जब जीवन चलता है, चलते रहना है ही जीवन, यह नित दिन कहता है। तो कवि कहते हैं कि हम अपने जीवन रूपी रास्ते पर नया राह बनाकर आगे बढ़ना चाहिए। निरंतर चलते रहना जीवन है। हर दिन जीवन हमसे ये कहता है कि हम निरंतर आगे बढ़ते रहना चाहिए। Here the poet says that our life is a journey, so we should continue this journey of our life without any pause. We should not stop our journey. Every day our life reminds us that we should continue this journey because this journey is our life itself. कम होगी मंजिल की दूरी, होगा पथ आसान, चल देना है लक्ष्य साध कर मन में कोई काम। हे अंधियारा रास्ते पर मन का दीप तो जलता है। तो कवि कहते हैं कि हम निरंतर अपने जीवन पथ पर चलते रहना चाहिए। इस प्रकार चलते रहने से मंजिल की ओर, लक्ष्य की ओर हमारी जो दूरियां हैं वो कम होगी। हम अपने मन में किसी लक्ष्य को साधकर निरंतर गतिशील रहना चाहिए। तो हमारे इस जीवन रूपी रास्ते से आगे बढ़ते समय हमेशा जीवन एक जैसा नहीं होगा।
कभी कभी हमें कठिनाइयों का सामना करना भी पड़ेगा। तो कवि ने हम अंधियारा शब्द का प्रयोग जीवन में आने वाली कठिनाइयों के लिए किया है। जब हमारे इस जीवन में कठिनाइयाँ आती हैं तो मन के दीपक की रोशनी से उन कठिनाइयों को पार करना चाहिए। तो जीवन हमसे ये बताते हैं कि निरंतर चलते रहना चाहिए, चलते रहना ही जीवन है। Here the poet says that if you continue your journey of life, the distance to your destination will be reduced and you will feel your journey very comfortable. So you should have some aim in your life and for the fulfillment of that, you should continue your journey. And the poet says that the life of our journey will not be the same all the time. Sometimes we will have to face some problems, some obstacles will be there. Here the poet uses the word darkness for the obstacles of our life. When these problems arises, we should overcome these problems with the light of our mind. The wisdom, the knowledge that we have in our mind is the light. So we should overcome all these obstacles through our wisdom and the knowledge. चलते रहकर कोलंबस ने अमेरिका को खोजा था। लंका में बैठी सीता को महावीर ने खोजा था। नदियों का पानी भी चलकर सागर में ही मिलता है। चलते रहना ही है जीवन, यह नित दिन कहता है। सबसे पहले हम कठिन शब्दों के अर्थों को जानेंगे, बाद में इन पंक्तियों की व्याख्या करेंगे। कोलंबस शब्द का अर्थ है अमेरिका का खोज करता, एक समुद्री यात्री, an explorer, he discovered America. Mahavir Hanuman का पर्यायवाची शब्द है और सागर शब्द का अर्थ समुद्र, सी। तो यहाँ पर कवि बताते हैं कि कोलंबस नामक नाविक ने अपने निरंतर यात्राओं के दौरान अमेरिका को खोजा था और इस प्रकार रामायण के महावीर ने भी आ, सीता को ढूंढते ढूंढते लंका तक पहुँच गया था। नदियों का पानी भी चल चल कर अंत में समंदर में विलीन हो जाता है। इन उदाहरणों के माध्यम से कवि कहते हैं कि हम भी निरंतर गतिशील रहना चाहिए तो हमारा जय सुनिश्चित है। Here the poet says that the famous traveler Columbus discovered America after his continuous travel, and the Hanuman in the Ramayana had to travel up to Sri Lanka in search of Sita. Rivers will reach the ocean only after their continuous journey. So we have to learn a lesson from all these examples that we should we should not, we should not take any rest till we reach our destination.